हाई गाईश फिर से एक नए वीडियों आपका स्वागत है फाइनली सौमी की तरफ से सौमी MI10T और MI10T प्रो ये दोनों ही स्मार्फोन का आज पूरा का पूरा अस्पेक से मतलब लीग हो चुका है तो इस वीडियों में आपको ये दोनों ही स्मार्फोन के बारे में बताने वाला हूं कि ये दोनों स्मार्फोन में क्या खास देखने के लिए मिलता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं गाईश वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ओन कर लें जिससे मेरा नु इसमें आपको सुपर अमोले डिश्पले नहीं मिलता है और 144 का रिफ्रेश रेट दिया गया है डिश्पले में जो की बहुत ही अच्छी बात है और MI10T में 5000 एमेज की बैटरिक दी गई है जिसके साथ आपको 33W का फास्ट चार्जर दिया गया है अगर प्रोसेसर की बात कर जाएगा पिछे की तरफ जिसमें आपको मैन केमरा 64 मेगाफिक्सल का देखने के लिए मिल जाएगा अगर सेल्फी की बात करें तो इसमें आपको 20 मेगाफिक्सल का सेल्फी मिल जाता है MI10T को दो वीरियंट में लॉंच किया जाएगा 8GB और 108GB storage और 12GB और 256GB storage तो गाइज य करते हैं MI10T Pro के बारे में कि इसमें क्या खास देखने के लिए मिलता है इसमें भी आपको 6.67 इंच का IPS LCD Full HD दिश्विले मिल जाता है इसमें भी आपको 144 का refresh rate मिल जाता है इसमें भी आपको MI10T की तरह 5000 mm की बेतरिक दी गई है 33W का fast charger दिया गया है स्नाइब ड्राइगन 865 दिया गया है बस यहां पर ही camera में चेंज देखने के लिए मिलता है MI10T में आपको 64 MP का primary camera मिलता था लेकिन MI10T Pro में आपको 108 MP का triple camera से तब मिलता है और selfie सेम दिया गया है 20 MP मतलब तो MI10 और MI10T Pro में दोनों में आपको 20 MP का selfie मिल जाता है और दोनों में ही side Mounter fingerprint दिया गया है in display fingerprint आपको नहीं मिलता है क्योंकि दोनों में ही आपको Super AMOLED डिस्पले नहीं दिया गया है इसलिए आपको in display fingerprint नहीं मिलता है side mounter fingerprint दिया गया है जो कि अच्छा है और काफी fast भी काम करता है दोनों में ही punch hole selfie देखने के लिए मिलता है साइड में पंचोल शेल्फी देखने के लिए मिलता है जिसे आगे से देखने में बहुत ही अच्छा लगता है तो गाइस दोनों में ही सेम अस्पिकेशन मिलता है थोड़ा बहुत केमरा में चेंज कर दिया गया हुआ यहां पर 108 मेगा पिक्षल का केमरा दिया गया और सब कुछ अस्पिकेशन सेम ही है अगर कीमत की बात करें तो कहा जा रहा है लिक के मुताविक कि यह 40,000-42,000 के बीच में लॉंच हो सकता है इंडिया में इंडिया में नहीं इंडिया में आएगा तब और भी और भी कम कीमत प बीच में ही लॉंच हो सकता है इंडिया में कंफरम नहीं है लेकिन लिक के मुताविक 30-40,000 के अंधर हो सकता है अगर 40,000 से उपर जाता है यह दोनों ही स्मार्पोन तो इंडिया में बिल्कुल भी नहीं चलेगा यह दोनों स्मार्पोन क्यूंकि इससे अच्छा सा पहले से ही इंडिया में हैं तो गाइस देखेंगे MI TNT और MI TNT Pro दोनों ही स्मार्फोन किस कीमर पर इंडिया में लॉंच होता है वो तो आगे जाकर ही पता चलेगा अगर आप ये दोनों स्मार्फोन के लिए एक्साइटेज हैं तो आप कोमेंट करके बता सकते हैं अगर आपक कोई वीडियो में कोई कमी देखने के लिए मिलता है तो भी आप कोमेंट में बता सकते हैं जिससे मैं अपना वीडियो को और भी अच्छा तरीका से इडिट कर पाऊं या अच्छा तरीका से बना पाऊं तो गाइस इस वीडियो में इतना ही था तो आज के वीडियो पसंद रहेगा तो लाइक कर दीजिएगा अगर आप चैनल पर नहीं हो तो आप चैनल को सब्सक्राब कर लेजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लेजिए जिससे मेरा नोटिफिकेशन मूर मिलता रहेगा आपको हर समय तो कल की वीडियो मिलते हैं बाई